जहिंजे भारत मैं सुपेदार अणन्द मुतिराम गुंड संचालक लक्षा डिपेंस अकेडेमी जड़का उन्यूर तेसिल युवला डिस्टिक नासिक आज मैं आप लोग को स्टाब सेलेक्शन कमिशन के अंदर जो मल्टि टास्किन स्टाप के लिए जो वेकेंसी निकली भी है उसके बारे में बताना जा रहा हूँ इसकी वेकेंसी जो है साड़े आठ हजार इसकी वेकेंसी से वेकेंसी और बड़ भी सकती है और इस पोस्ट के लिए ओनलाइन सब्मिशन अल्रेडी स्टार्ट हो चुका है पास फरवरी 2021 से 21 मार्श 2021 के बीच में इसके ओनलाइन फॉर्म आप बर सकते हो और इसका जो पेपर फर्स्ट है वो 1 जुलाइ 2021 से 20 जुलाइ 2021 के बीच में होगा और पेपर टू पेपर टू भी इसका 21 नॉवंबर 2021 को आप यह पर देख सकते हो 21 नॉवंबर 2021 को इसका पेपर टू होगा और paper first और paper two का merit इसका लग करके फिर आप लोग का final selection होगा यह जो vacancies होती है जितने भी central government के offices होते हैं उस office के अंदर आप लोग को खाली official work की करना पड़ता है simple इसके लिए खाली education qualification आपका दसवी pass होना चाहिए दसवी के अधार पर ही आप लोग का यहाँ पर paper होगा इस paper के अंदर आपका reasoning होगा उसके बाद math होगा general levelness होगा और general English होगा और paper two के अंदर आप लोगों से जो महराष्ट के रहने वाले उसका मराठी में AC writing होगा और letter writing होगा और paper two को जदा इतना इसके अंदर अहिमियत नहीं दी गही है अगर आप paper first आप लोगों का cover हो जाता है तो आपका selection इसमें पक्का समझ लो सभी categories के लिए इसके अंदर regression दिया गया है और age category wise इसके अंदर age relaxation भी दिया गया है जो general open category का बंदा है उसका age 18 से 25 साल होना चाहिए और scst category के लिए इसके अंदर पास साल का age relaxation दिया हो है obc category के लिए 3 साल का age relaxation दिया हो है PWD Unreserved Category के लिए 10 साल का Age Relaxation दिया हुआ है PWD OBC के लिए 13 साल का Age Relaxation दिया हुआ है PWD SCST के लिए 15 साल का Age Relaxation दिया हुआ है और एक सर्विस्वेंग के लिए भी इसके अंदर Age Relaxation दिया हुआ है तो यह सरकारी नवक्री दसवी पास के लिए बहुत ही अच्छी नवक्री है जिसकी भी एज 18 से 25 साल के बीच में हैं वो स्टुडन्ट इसके लिए अपलाए कर सकता है लक्षर डिपेंस अकेडिमी जलगाव नियूर यहाँ पर आप लोग इस एक्जाम की तयारी भी कर सकते ह साथ में आर्मी नेवी एयरपोर्स यससी जडी इन सभी का या पर फिजिकल ट्रेनिंग के साथ में रिटन पेपर की भी तैयारी अच्छी सी कर ली जाती है अगर आप लोग को इसका ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए तो साथ में रिटन पेपर की तैयारी करने के लिए अग अगर आप लोग को आना हो तो नीचे डिस्क्रिस्टेम में कॉंटेक्ट नंबर दिया वाए आप उस कॉंटेक्ट नंबर पे कॉंटेक्ट कर सकते हो